अगर ये विपक्ष सवाल करता है, तो क्या गलत करता है? SBI, LIC में क्या डानी जी का पैसा लगा है? उसमें देश की जनता का पैसा लगा है. उसमें प्रधान मिंत्री जी का पैसा नहीं लगा, हिंदुस्तान की जनता का पैसा लगा है. और अगर हिंदुस्तान की जनिता का बैसा खत्रे में आता है तो सवाल कौन पुछेगा विपक्स पुछेगा इन्ही सवालों को लेकर साथ फरवरी को राहुल गांदी जी ने संसद में तथियों के साथ कथ्यों के साथ दस्ता भेज और सबूर दिखाते हुए सवाल कुछे उनका सेट दिया लेकिन क्या हुआ राहुल गांदी जी का भाषण संसद के रिकॉर्ड से हटा दिया जाता और बड़े हैरानी की बात है कि हमारे राष्ट्य अध्रक्ष मलिका अर्जुन खडगे जी उन उनके भी भाषण के अंच हटा दिये जाती है क्या देश के लोगन्त में कभी आपने ऐसा देखा कि एक सक्ताधारी पार्टी संसद ना चलने ने रहे हो इन्होंने राहुल गांदी जी पर गंभीर आरोफ लगाई कि उन्होंने विदेश की धर्ती पर देश का नाउं खरा किया लेकिन प्रधान मंत्री जी स्योल में क्यां कर रहे थे राहुल गांदी जी ने तो बड़ी मजबूती से कहा कि हिंदुस्तान का लोगन्त इतना मजबूत है कि वो विश्व की दिशा और दशा तैख करेगा और यह हमारा आंत्रिक मामला है हम इसको फुद तैख से आप सब और विडिएवी देखा होगा आपने पढ़ाई होगा कि उन्हों ने पोला क्या है और कहीं भी किसी भी तरीके से रहुल गांदी जी ने वह तो बिल्कुल नहीं का जो भरके जनताःप्रिटी लगातार संसद में राहुल गांदी जी को गेर कर इंजाम लगाने विपक्ष की मांग क्या है विपक्ष की मांग है जेपीसी जोईट पार्लिमेंटरी कमिटी जब इतनी बड़ी बात हो रही है तो आप जेपीसी आखिर क्यों नहीं लगा रहे हैं आखिर आप की ऐसी मजबूरी क्या है कि आप जेपीसी नहीं लगा रहे हैं आप जाज क्यों नहीं बिठा रहे हैं आप बिठाईए जाज दूद का दूद और पानी का पानी करिए यही सवाल लगातार पूरा विपक्ष पूछ रहा है आज खेमंत मिश्व शर्मा जब कॉंग्रेस में होते हैं तो भुष्टाचारी और जब भाते जनता पार्टी में सब्सक्कारण दूब जाते हैं तो मुख्य पत्री पर उनरायग हो जाते हैं बहुत सारे ऐसे आता है जो जब दूसरी लिपक्शी पाटी में रहे तो भृष्टचारी के एंजाम भृष्टचारी के अज़्वाराय की अग्जाम उनके उपर इह पार्टी लगातार लगान और जब इनकी पार्टी में वो जाते हैं तो दाग अच्छे हुझा तब पीडी भी नहीं जाती चापे भी नहीं पड़ते सब्सक्राइब तो लगातार जिस तरीके से ये लोग राहुल गांदुजी के पीछे पड़े हैं वो पड़े क्यों है एक नेता बिना दहे बिना रुके बिना जुके कन्या कुमारी से तश्मीर तक अगर देश की जनता की आवाज उठा रहा है में लिगाई पर सवाल पूछ रहा है बेरोज पूरे विश्व में कच्छे तेर के दाम घट रहे हैं इंदुस्तान की जनता को क्यों नहीं मिल रहे हैं क्या ये सवाल मुच्छा गलत है क्या 400 उपे के सलेंडर पर ताड़नम मचाने वाले लोग को जब 1200 का सलेंडर होता है बाहा नहीं रहा है मध्यप्रदेश में कोई ब सब्सक्राइब की मुख्याता नहीं रिखा होगा लेकिन राहुल गानुचा की एक बात आ जाए तो वो सड़क पे मुच्छा खुल देती तुरंट प्रेस कॉंट्रेंस करती दो रुपल्ली के ट्रोल बना दिया है भर्टे जहता पार्टी ने अपने सभी मंत्रियों को वो इस तरीके से उन्होंने भाशन को मैं अपलेट दूसरा इन्होंने जुदा बोला वह यह बोला कि भाई राहुल गान्दी जी ने एक सपेशल ओबी सी समुधाय को टाइट तार्ट दिया तो में यहाँ इस खुले कुछ से कहती हूँ, कि हिंद्स्तान के लोगों कर जो पैसालेकर जाएगा, वो चोर कहनाएगा. और उस चोर को चोर जहने के लिए आसी गर्थी कॉमिनिस पाइटी और लिक एक एक काले करता अगिसारों बाहर करे गा, और हिदुस्तान के लोगों का पैसा लेकर विदेश्यों में भागने अब नहीं देगा और मैं आपको बताना चाहूंगे प्रध्यात पक्तौर कर जब मीरभ वोगी दावोस में प्रधानमंत्री जी के पीछे खड़े मिहुल चौकसी प्रधानमंत्री जी के मिहुल भाई उन क्या रूस्ती थी क्या याराना था उन्हें भागने नहीं दिया उन्हें आपने भगा दिया खुली तौर में और आज आप सवाल उठाते हैं आप कहते हैं बेटी बचाओ लेकिन कुल्दीम सिंग सेंगर को बचा कर आपके अभी उस्तिम संग के अध्यक्ष को बचाकर जो बेटी हैं जब सटक पर होती है तो आप अपने बेटा को बचाते हैं बलातकारियों को आप कहते हैं घष्ठाचार्यों को लगाता क्या अडाली के घोटाने पर सवाल पूछना क्या मुबल चौक्सी को चोर किहना ललित भूदी को चोर किहना जो की OBC भी नहीं है क्या यह डलती है आप मुझे बताने अगर चोर को चोर नहीं तो क्या कहे और OBC की जहां इन्होंने बात की तो मैं आपको आज एक अख़वार दिखाना चाहूँगी जो मैं लाई हूँ साथ में यह OBC जाती के ठेकेदार बने लेकिन मैं आपको बताऊँगी कि यह जो अख़वार है आपी की नहीं का देनिक भासकर है और इस देनिक भासकर में खुले दौर पर लिखा है कि राष्टे OBC महासंग ने केद्र सरकार को चेतावनी दी है केद्र सरकार को कल मंगलवार को दिली में उन्होंने धर्णा दिया हूँ और उन्होंने कहा कि हमारी जंगर्णा कराईए आप हमारे नाम पर खूब वहवारी नूटना चाहते हैं लेकिन हमारे हख की बात करिए कि नीरव मोदी लगित मोदी OBC समाज नहीं है कॉ KP वो भौड़एं वो हुं हिंदुस्तान का पैसा की जंडर पैसा लेकर भागे हैं हम हभू को कॉषच हम खालतव हुशारygenगा को य। य। न हम दरिके ना हमशार Lorenzin के यीद हमारे नेता करला दा नारा दिया तिधरों मत और कॉंग्रेस पार्टी का एक एक निता कारे करता चोर को चोर किने के लिए और इंदुस्तान की जलता की आवाज उठाने के लिए कभी भी इस निरंगुष सरकार से और शेहिंशाह से डरने वाला नहीं है हम सवाल उठाते रहेंगे इसके बाद अपराधिक मानहानी का जहां तक इन्होंने बाद कहा अपराधिक मानहानी की है कैसे अब इन्हीं के एक मेता है आरके सिंध पटेल उत्तर रुदेश के भाजपा के बांदा से सांसद करने पद्राव करने के आरोप हैं लेकिन उन्हें केवल एक साल की जेल उनको सिस्प इख साल की जेल तो जिस तरीके से इन्होंने जल्दी दिखा है मैं पूरा को पूरा आपको मामला बताना चाहते हैं इस पूरे के पूरे केस के टाइम लाइन आपको बताना चाहते हैं करनाटक के कोलार में चुनावी जन्सभा में राहुल गानी जी भाषण देते हैं अब एप्रिल 16 2019 को बीजेपी के पूर विधायत पूर्नेश जो पहले मोधी भी नहीं लगाते थे अपने नाम के पीछे आज वो पूर्नेश मोधी हैं वो सूरत में शिकायत करते हैं फिर वो दो हजार बाइस में साथ मार्च को शिकायत करता अपनी ही शिकायत पर उच्छ न्यायाले से स्टे ले लेते हैं फिर साथ परवरी दो हजार तेरीस को राभुल गांदी जी का संसत में भाशन होता है जिस पर वो सवाल करते हैं प्रधान मंत्री जी से अडानी पर पूरी की पूरी सरकार से सवाल करते हैं अडानी पर और बकायदा सबुतों के साथ उन्होंने चीजें दिखाएं उन्होंने बताया कि किस तरीके से धडाम धडाम इसके शेयर किरते जारे हैं मैं वो कटिक भी आपको भी दिखाऊंगी अखबार की कॉंग्रेस पार्टी की नहीं है अखबार की वो राभुनाती ची ने सवाल पूछा साथ फर्वरी को जो कि उनके भाशत के बहुत सारे इससे इन्होंने जिसे मैं को कि जादा दर उन्होंगा भाशा एक सपंच कर दिया फिर सोला फर्वरी को यह महाशे फिर प्रकट हो जाते क्यूंकि पहले इनकी मर्जी के सुनारे ज में अपना इस केश को वापस लेने का अंगों दिखर फिर 27 परवरी को निचली अरालत में फिर से सुन्माई शुरू होती है और फिर 23 मार्च 2013 को ट्राइलपोर्ट राहुल गानुजी को दोची थेराता है और अधिक्तम दो साल की सदा सुनाता है उसके बार बहुत ही जचाव शुरू ने जथी ने जटकी राहुल गांदी जी ने बकायदा लोगसामाद ध्रक्ष तो चिठ्थियां दिखी, एक चिठ्थी ब में देखी दूसरी चिठ्थी का जवाब ने लिए, जपर स्मझा मेरा पक्श रखने का, अगर आप लेरे ओपर सवाल होता रहे है तो लोगसभार सांसद होने के नाते आर्टिकल का हवाला देते हैं उन्होंटे कहां मेरी बात रखने का हग है और यह हग उचसे इस हिंदुस्तान का नागरिक और सांसद होने के नाते आप चीन दे सकते तो लोग सभाज ध्रक्ष कहते हैं मैं आपकी कोई बड़त नहीं कर सकता आप चाह पिकें मेरे साथ चाह चाह पूए जी लेकिन राहुल गानुजी को अपना पक्ष रखने का इस निरंगुष सरकार ने मौता नहीं दिया और जैसे की ये इंतजार कर रहे थे इसका और इन्होंने राहुल गानुजी की 24 दूटे के भीकर 24 मार्च को संसं सनस्ता रद कर दी तो जिस तरीके से जैसे पिक्चर पर सीन होता है एक पटकथा होती है स्क्रिप्ट होती है वो स्क्रिप्ट इन्होंने तयार की और स्क्रिप्ट तयार करने के बार इन्होंने जबकि 30 दिन का समय था इसको चैलेंज करने के लिए लेकिन इन्होंने 30 दिन का 9000 करते हुए 24 घंटे के भीतर भीतर राहुनादुजी की सदस्ता रदु कर दी क्यों? क्योंकि वो व्यक्ति लगातार जैसा मैंने आँसे कहा बिना रुखे, बिना डरे, बिना जुखे लगातार इस निरखुष सरकार से सवाल पूछा विपक्ष की आवाज बनकर पूरे हिंदुस्तान की जड़ता की आवाज उढ़ा है वो सवाल पुछ रखा कि प्रधानमत्री जी आखिर आपका अडानी से रिष्टा क्या है? आपने कितनी विदेश यात्राई की प्रधानमत्री जी अडानी जी के साथ? श्रीलंका में आपने क्यों बिजली का ठेता ठेकेदार बनकर पूरे हिंदुस्तान की जड़ता की आवाज उढ़ा है वो सवाल पूछड़ा था कि प्रधानमत्री जी आखिर आपका अडानी से रिष्टा क्या है? आपने कितनी विदेश यात्राई की प्रधानमत्री जी अडानी जी के साथ? श्रीलंका में आपने क्यों बिजली का ठेका ठेकेदार बनकर अडानी जी जेने और आपने बिजली देने की श्रिलंका में अडानी को पेल भी की आपने और बंगला देश में भी यही किया तो आज मिपप्षापसे सवाल भी ना पूचे आज राहू गान जी आपसे सवाल भी ना पूचे जिस सरकार के पास सेना में डेड़ लाग से दादा पद खाली है सेना में डेड़ लाग से दादा पद खाली है और इस सरकार के पास वो डेड़ लाग पद भरने का समय नहीं है उसके अलावा मैं आपको सब दिखा हुए ओवर वन पॉइंट यह गौर्रमिट क्या है हमारे नहीं है किया हम इन पर सवाल कुछे कि आप हमारे युवा को नौकरी देने की बात कर दें और आप नौकरी चीम रहें और जब युवा नौकरी मांता है आप पगोड़े दिनने की बात करतें के से